आप सब के अंदर विराजमान उस प्रमपिता प्रमेश्वर को मेरा परणाम आप सब लोग बहाओ के साथ, शर्दा के साथ, अर्दै के साथ और जो मजबूर विचार सक्ति होती है उसके साथ चले घर से, क्योंकि बहुत लोग तो ये भी सोचते होंगे कि आज भोली का त्योहार है, कहां जा रहे हैं, घर पे क्यों नहीं रहते, घर पे रहना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, क्या जरूरत है कहीं जाने की और त्योहार के दिन तो कहीं भी नहीं जाना चाहिए, बहुत से सवाल लोगों ने, समाज ने, वैवेस्था ने, आपके साथ किये होंगे, लेकिन उन सब से लड़ते हुए, अपने उपर काबू करते हुए, अपने विचारों को समेठते हुए, भाव को मजबूत करते हुए, आप यहां तक पहुँचे, अगर आप परमात्मा के रास्ते पर चल पड़े, तो फिर इन चीजों का महतव नहीं रहता, महतव रहता है कि हमारी कितनी चढ़ाई हुई, कितना हम परियास कर रहे हैं, कितना भजन हो रहा है, कितना सुमरण चल रहा है, हमें कैसे परमात्मा के नजदीक जाना है, कैसे मन को काबू करें, कुछ लोगोंने साधना की सुरुवात की, कुछ अच्छी स्थिति में हैं, कुछ पहुँच गए वहां तक, आज जिस उदेशे से, कुछ लोग अलग उदेशे से आए हैं, कुछ लोग बहुत दिन हो गए, काम चल रहा था, कुछ लोग मेरे पास बहुत पहले चले गए, मैं आज भी उनका काम करता रहता हूँ, क्योंकि जो मेरे पास जुड़े हुए लोग थे, जो मेरे पास आजाता है, उसका काम रोकता नहीं, चाहे वो कहीं भी जाओ, किसी परकार से भी रहो, कैसे भी करता रहो, अब तक जो था वो चलता रहता था, मैं देखता रहता था जरूरत के अनुसार लेकिन अब संगत धृरे धिरे बढ़ रही है परवाव भी बटेगा, दबाव भी बटेगा जो आप लोगों के करम हैं वो भी टकराते रहेंगे तो जो दिल के साथ जुडाव है, वो लोग तो हमारे साथ जुडे ही रहेंगे, कितना भी कुछ भी हो जाए, वो लोग कहीं भी रहें, किसी भी जगे रहें, किसी भी स्थिती में रहें, जहां भी आप उस परमात्मा को याद करोगे, नाम को याद करोगे, भाव से याद करो प्रेम का जबाब का जुडाव होने लगता है। आप दूसरे देशों के अंदर रहते हुए भी हमारे साथ हो। अगर नाम और भाव का जुडाव नहीं है आप हमारे साथ होते हुए भी दूर हो। तो जो आप काम आए हैं, आपको पता है कि आज परभाव ज्यादा होता कुछ लोग डर के मारे वाई हुए हैं। उन्हें मैं बता देना चाहता हूं कि आपको किसी परकार की डरने के आउसकता नहीं है। क्योंकि सब कुछ उसके आदेश से चल रहा है। उसके आदेश के बिना मैं एक अदम भी नहीं उठाता और वो आपको उठाने नहीं देग क्योंकि वो शरेष्ट है, परमपिता है, परमेश्वर है। तो जो लोग भै से आए हैं उन्हें भवित होने के आउसकता नहीं है। जो लोग भाव से आए हैं उनका भाव और मुझमूत हो जाना चाहिए। कुछ लोग, मैं देख रहा हूं, आद भाव बड़े आ रहे हैं कुछ लोग ये मान रहे हैं कि नहीं मुझे तो आज कुछ भी नहीं दिया, गुरुजी ने मिठाई भी नहीं दी, मैं तो वैसे ही पैदल आया इतनी दूर से, सारा दून मैं तो सुबह बहुत जल्दी निकले थे हम तो, हम तो रात से चले हुए हैं, एक बार हमें कुछ भ खराव हो गया था, आप अपने भाव को थोड़ा बदलिए, क्योंकि जब आपके भाव मेरे साथ ठकरा रहे हैं, तो ये आपके भाव उपर भी जा रहे होंगे, आप ये समझेए, आप मेरे लिए यहां नहीं आए हैं, क्योंकि आप, मैं कई बार बोलता हूं, कि आगर आते, तो आज से 20 साल पहले आते, 30 साल पहले आते, आप परमात्मा के लिए आए हैं, परमात्मा की प्राप्ति के लिए आए हैं, और जब आप उसके लिए आए हैं, तो वो आपके एक कदम को देख रहा है, जब आप एक कदम बढ़ाएंगे, संत मिलन को चाल ये तजमाया कपट अविमान एक कदम आगे बढ़े कोट कोट यग समान तो जब आप मिलने के लिए आते हैं तो जब आप एक कदम बढ़ाते हैं तो करोडों करोड यग के समान होता है क्योंकि उस में जब आप कदम बढ़ाते हैं आपका सारा ध्यान वहीं होता है आपका सारा ध्यान प्रमात्मा के अंदर होता है आपका स्रीर भी वहीं होता है आपका मन भी वहीं होता है आपकी इंद्रियां भी वहीं होती है आपका विचार भी वहीं होता है आप हर तरफ से हुशे ही अनुबहो करते हुए चलते हो ठक गए तो भी प्रमात्मा की मारक पर चल रहे हो तो ये अलग तरह का खेल है जब आप इसे समझोगे जब आपके समझ में आने लगेगा एहसास होने लगेगा तो कोई भी ये मत समझे कि इसको दे दिया परसाद मैं रहे गया ऐसा भाव कभी हर्दे में भी मतलाना क्योंकि देने वाला वो परमात्मा है करने वाला भी वो परमात्मा है उस से उपर ना कोई था ना है ना हो सकता वो सब के भावों को जानने वाला है वो सब के हर्दे में विराजमान रहता है तो जिसका जितना भाव मजबूत होगा वो उतना ही उपर उठ जाएगा वो क्या पता आपको क्या देना चाहता हो वो क्या पता आपको क्या दे रहा हो आपको सोच भी नहीं सकते आपको वो कहां ले जाना चाहता हो तो ऐसे लोग अपने मन के अंदर ऐसे विचारों को रोक करके रखें मजबूत भाव के साथ, मजबूत सर्दा के साथ आप परमात्मा के मारक पर बढ़िए जब आप परमात्मा के मारक पर बढ़ेंगे वो एक कदम बढ़ा करके आपके सारे कस्टों का हरण कर लेगा, आपके हाथ को पकड़ करके सब के भीच से उटा करके ले जाएगा, आपको एसास भी नहीं होगा उसने आपको क्या दे दिया, जब आपको पता चलेगा क्या मिला, आप सोचते रह जाएंगे, जितने भी रोले के काम को कर रहा था, कुछ लोग जो थोड़ा लेप पहुँचे, उनके काम कुछ के बाकी हैं वो अभी मैं जाने के बाद करूँगा, लेकिन सब की हजरी लग जाएगी, जो लोग नहीं पहुँचे, जिन्नोंने बहुत वर्स हो गए हमारे से दूर हुए, उन्हें थोड़ा सा अब कस्ट जरूर होगा, क्योंकि जो हम कारिय कर रहे थे, वो थोड़े से कम कर देंगे, क्योंकि इदर उदर जब उनका काम चल जाता है, हमारी आओ सकता कम है, तो हम कम ही बीच में कूदते हैं किसी काम के, तो उनका तो परभाव धीरे धीरे कम होता चला और जो उनके अब तक सारा सिस्टम रोक करके रखा था, शमाल करके रखा था, उनका परभाव बदलने लगेगा, लेकिन जो भाव के साथ जुड़े हुए कहीं भी उपरत्वी के उपर, चाहे परत्वी से उपर किसी भी लोग के अंदर, उनको ने कोई रोकने वाला होगा ने कोई टोकने वाला होगा, उनने कोई रास्ता उनका रोक सकता है, ने कोई दर्वाजा बंद कर सकता है, आपको बस नाम रटने किया हो सकता है